नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि अभी जो भी घर बन रहे हैं दोस्तों वो जी प्लस टू, जी प्लस थ्री ही बनाए जाते हैं। और अगर अभी दोस्तों आप अगर एक मंजिला घर बना रहे हैं तो आपने भी सोचा होगा कि उसको फ्यूचर में कभी ना कभी दोस्तों ऊपर ले ही जाना है। तो दोस्तों आपको भी पता है कि एक जो छड़ आता है दोस्तों, एक जो सरिया आता है, उसकी जो लंबाई होती है वो 12 मीटर के करीब होती है, जो कि दोस्तों पूरा नीचे से ऊपर तक एक ही सरिया का कॉलम बना पाना नामुमकिन है। इसलिए हमें दोस्तों एक सरिया में दूसरा सरिया जोड़ना पड़ता है और जिसे हम लैपिंग कहते हैं। तो लैपिंग का जो जगह होना चाहिए दोस्तों वो आप देख लीजिए कि एल बाई फोर नीचे से और एल बाई फोर ऊपर से, यानी कि बीम से एल बाई फोर वाला जगह छोड़ कर ही दोस्तों लैपिंग करनी चाहिए। अगर शॉर्ट में मैं कहूँ दोस्तों तो मान लीजिए कि नीचे का फ्लोर और ऊपर का फ्लोर का जो बीच वाला जगह होता है दोस्तों, वही लैपिंग के लिए सही माना जाता है। तो अब बात आती है दोस्तों कि लैपिंग कहाँ करना चाहिए और कितने सरिया में एक जगह हम लैपिंग दे सकते हैं। जैसे इस वाले केस में देख सकते हैं दोस्तों कि पूरे छः सरिया का इस्तेमाल किया गया है। तो आपके लिए दोस्तों या तो आप तीन सरिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक जगह लैपिंग देने के लिए तीन सरिया में दे सकते हैं या फिर दो सरिया में दे सकते हैं। इस केस में देखेंगे दोस्तों कि दो दो सरिया का अलग अलग दोस्तों किया गया है। और साथ ही साथ एक चीज़ का ध्यान देंगे दोस्तों कि जो 50% सरिया है, कहने का मतलब चार सरिया का अगर कॉलम है तो दो सरिया एक जगह लैप होगा और दो सरिया ऊपर की तरफ लैप होगा, ठीक है। लैपिंग लेंथ की अगर बात की जाए दोस्तों तो आपको ध्यान रहना चाहिए एक आ, मतलब छड़ पे दूसरे छड़ को जो चढ़ाने का जो प्रक्रिया है दोस्तों उसको लैपिंग कहते हैं। और आप देखेंगे दोस्तों जो लैपिंग लेंथ है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आपको समझ में आएगा। ये जो लैपिंग लेंथ है दोस्तों, यहाँ से वहाँ तक जो ओवरलैप किया है 16 एम एम का सरिया के लिए दोस्तों 800 एम एम का हम लैपिंग लेंथ देते हैं, 50 डी का थंब रूल फॉर्मूला है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान देंगे। और साथ ही साथ दोस्तों मान लीजिए छः सरिया वाला कॉलम है आपका, तो एक जगह तीन सरिया से ज़्यादा आपको लैपिंग प्रोवाइड नहीं करना है। एक जगह तीन सरिया पे दे दीजिए और दूसरा दोस्तों तीन सरिया पे आपको लैपिंग प्रोवाइड करना है। और ध्यान देंगे दोस्तों एल बाई फोर नीचे से, यानी कि दस फीट का अगर मान लीजिए कि वो रूम आपको बनाना है तो अढ़ाई फीट नीचे से और अढ़ाई फीट ऊपर से छोड़ करके ही दोस्तों आपको दोस्तों लैपिंग देना चाहिए। मतलब एक सरिया में दूसरे सरिया आपको जोड़ना चाहिए। और ये जोगल दोस्तों इस तरह से मारना चाहिए ताकि इतना टेढ़ा आपको होना चाहिए दोस्तों कि ये वाला जो सरिया है वो ऊपर वाले सरिया दोस्तों यहाँ पे जोगल सही से नहीं मारा गया है, वो उस पर जाके दोस्तों रेस्ट करे। तो इस तरह से आप अगर काम करते हैं तो आपका जो स्ट्रक्चर है दोस्तों वो मजबूत बनेगा और लंबे समय तक टिका रहेगा, किसी तरह की शिकायत नहीं आएगी। धन्यवाद दोस्तों।